रेप आरोपी के घर पर पुलिस ने बुल्डोजर चला दिया है आरोपी का नाम नफीस मंसूरी है और साथी पुलिस ने उसे पहले ही गिरफतार कर दिया था बताए ये भी जा रहा है कि आरोपी ने रेप के बाद पिड़ता को धंकी दे करके उसकी तस्वीर सोचल मीडिया पर वारल कर दी थी आरोपी के अवैद निर्मान के भी शिकायत की गई थी और इसके अधार पर बुल्डोजर का रिवाई की गई है उस बुल्डोजर का रिवाई की रस्वीरे इस वक्त आपके सामने है देखे ज्रेप के बाद पिड़ता को धंकी का आरोप यहाँ पर आर बुल्डोजर चला है पिड़ता को बकाइदा इसने धंकी दी थी सोचल मीडिया पर इसकी तस्मीर भी वारल इसने कर दी थी और अब इस पूरे मामले पर इस तरीके से बुल्डोजर आक्शन हो रहा है मध्यप्रदेश के चिंदवाड़ा में रेप के आरोपी के घर को ठा प्रशासन की तरफ से क्या कुछ कहा गया पुलिस का क्या कहना है सुनवाते हैं आपको दिनांग 11.08.2024 को एक प्रिता के दोरा थाना चांद में रिपोर्ट दर्च की गई थी कि मेक दोन का जो आरोपी है नफीस मनसूरी उसके साथ जवर जस्ती बुरा करतिक किया है और धमका करके उसकी कुछ असली फोटू उसके पास थी जो उसने वाटसाप के स्टेटस में लगा दिया था जिसकी रिपोर्ट थाना चांद में हुई थाना चांद मैं आरोपी के विरोद दारा 64, 642, 3, 5, 3, BNS की FI अधर्च करके आरोपी को गृपतार किया गे मुलाज़ा करवा के वो बरतमान में अभी जिला जेल चेहने वाटा में निरुद है कुछ सेंगटनों के दारा कुछ लोगों के दारा उसके दारा अवैध मकान जहां उसका पट्टा नहीं उसके वारे में सहते तसील दिया साक को ग्यापन दिया था जिसकी सुनवाई के बाद वो साथी के उन्हों को अटाये जा रहे बुल्डोजर आक्शन पर प्रियांका ने उठाए सवाल बुल्डोजर न्याए आसवी कार है प्रियांका गांधी ने कहा प्रियांका गांधी की तरह वेभाड नहीं कर सकते प्रियांका गांधी की तरफ से कहा गया जिस तरीके से बुल्डोजर आक्शन हुआ ज्रेख के आरोपी की घर पे और अलग-अलग क्राइम मामलों में इस तरीके के आक्शन देखने को मिल रहे है अलग-अलग स्टेट में उसको लेकर के कहिनके ये बताया गया है कि कानून जो बनता है उसका पालन भी होना चाहिए ये जो हैदराबाद में पाच करोड की पोपर्टी धा दे गई थी बुल्डोजर आक्शन के जरिए उसकी तस्मीर हम आपको दिखा रहे हैं तो ये सवाल पिरंका गांधी ने उठाए कि एक कैसा न्याय का तरीका है कानून है उसके लिए पूरी प्रक्रिया है आम उसके दहजागत के आरोंगी को जब दोशी पाया जाएगा वो उसको सजा दिला सकते हैं इस तरीके से उसके घर को तहस नहस नहीं कर सकते हैं लेकिन बड़ी बात इसमें ये है कि ये सभावाद निर्मान है ये बताया जा रहा और उसके बाद बुल्डोजर आक्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है इसके बाद इसको लेकर प्रियांका गांधी ने सवाल उठाए है